स्वागत करते हैं दोस्तों आपका financial education की दुनिया में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर हम किसी भी IPO में application लगाना चाहते हैं तो IPO में application लगाने के लिए कुन-कुन से point को हमें देज दिख रही है तो यह माना जाता है कि market में जो की IPO आया है वह अच्छे खाती listing यह हमें दे सकता है इसके साथ ही कुछ एक point यह भी होते है कि जब हमें IPO का allotment टाइम मिलता है तो हमें IPO का allotment किस पर का से लेना चाहिए इसके में हमें कुन-कुन सी बातों को ध्यान मिलता है ताकि हमें IPO का allotment जल्दी से मिल जाए और इसमें हम यहां से return ले सके तो इस सारे बातों के उपर हमें यहां पर discuss करने वाले हैं साथ यह भी एक mainboard IPO आया है उसके बारे में भी हम यहां पर बात करेंगे तो हमें आपर जानके लिए बढ़ते हैं पूर आपडेट समझते हैं सबसे पहले दोस्तों हमें आपर बात करते हैं कि अगर हम IPO में allotment लेना चाहते हैं तो इसमें हमें कुनकों सी बातों को ध्यान बढ़तना चाहिए इसका करण यह होता है एक तो यह होता है कि IPO ओवर सबस्काइब हो रहता है और हम 3 बज़े या 4 बज़े के बाद अप्लिकेशन लगाना चाहते हैं तो हमें 2 दिनों को इंतियार करना चाहिए दो दिनों की इंतियार करने के बाद यह देखने में जाता है कि IPO कितना ज़्यादर सबस्काइब हो रहा है इन्वेस्टर का रोज़ान इस IPO को लेकर किस पराद से है अगर IPO ओवर सबस्काइब हो जाता है तो डेफिनेटलि हम उस IPO में लिस्टिंग के लिए पैसा लगा सकते है यह तो होगा पहला पाइंट दूसा पाइंट यह आता है कि IPO में एप्लिकेशन लगाने से पहले हमें कि अगर नहीं होता है तो जो हमने पर फंड लगा तो वह वापीस हो जाता है मतलब इतने दिन जो हमने इंतियार किया और हमें कुछ ही मिलता है तो इसके कि हमें अपने family members के debit accounts open करना चाहिए और उन account के माध्यम से एक-एक lot के लिए सबी account से application लगाना चाहिए अगर हमें IPO का allotment मिलता है तो family member mail से किसी एक वेक्ति को मिल सकता है जिसमें हम यहां से कुछ ना कुछ gain ले सकते हैं तो यह काफी important बात हैं जिसको आपको ध्यान में रखना चाहिए और अगर आपका family members के debit account नहीं है तो describes हमें दीगे link से आज यहां डिमेट account open करें और IPO में investment की जरनी को आप स्टार्ट कर सकते हैं तो यह कुछ खास बाते थे जिसमें IPO का एलाट्मेंट मिलने की संभावनें बढ़ जाती है अब हम यहां पर बात करते हैं कि यहां पर IPO में application किस बखास लगाए तो IPO में application लगाने के लिए यहां पर हम जो application के platform को यूज करते हैं वह एंजर्मन के application तो यह के application में हम आ जाते हैं जैसे के आपको यहां पर साइड में देखने को मिल रहा है आपको homepage में यहां पर देखने को मिलता है इस पर click करना है अभी यहां पर IPO आया है जिसका नाम है रतनवीर का IPO आया हुआ है इस IPO में आप किस परकार से application लगा सकते हैं इसके बारे में पूर जानकरी मिलती है तो जैसे रतनवीर के IPO में हमें application लगाना है तो सबसे पहले तो हमें देखते हैं कि IPO कितना दिनों के लिए खुला हुआ है यह IP हो तीन दिनों के लिए खुला है जो कि आज से खुला है और अगर दो दिनों तक कि खुला रहेंगा तो इस IP में हम देखते हैं कि यहाँ कंपनी एक इंजिनिरी सेक्टर से ब्लॉंग करती है इस IP में मिनिमम इंवेश्मेंट जो है यह 13,950 का लगेंगा और एक lot में यहा 34 lot के लिए application लगाना चाहते है मतलब कि यहाँ पे 5,100 quantity के लिए हमें order लगाना होगा जिसके लिए जो maximum amount है यह 4,99,800 प्रूइस हमें अपने saving account में रखना होगा इसके बाद यह IPO में सबसे बड़ी बात आती है subscription नंबर चेक करने की तो यह IPO जो है कि यह 5 times over subscribe हो चुका है अब अब दो दिनों की बात है मतलब कल भी हम देखेंगे कि कल IPO में कितना subscription का नंबर मिला है अगर IPO 50 times से ज़्यादा सबस्क्राइब हो जाता है तो IPO में हम application लगाने के बारे में सोच सकते है अब यहाँ पर apply for IPO के बटन के उपर click करना होता है यहाँ में यहाँ पर अधी जान करी फीए थोटा नेचर स्कॉल करना होता है तो आपको देखने को मिल जाता है company के बारे में तो आपको देखने को मिलता है यह आइप 4 सितंबर से ओपन हुआ है छे सितंबर को यह आपफर एंड हो जाएगा 11 सितंबर को इस IPO का आइलाट्मेंट मिल जाएंगा और 14 सितंबर को क्पनी के बारे में कुछ बैसे यहां पर देखने को मिल जाती है इसके बारे में पूरी यहां देखने को मिल जाती है इसके बाद ही आपको इस company से related कुछ positive और negative point देखने को मिलते हैं जैसे कि यहाँ पर positive point यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं इनको हम देख सकते हैं इसके बाद दो risk point भी है जिनको यहाँ पर हम देख सकते हैं इसके बाद यहां पे NSS करने के आधार पे आपको यह idea हो जाएंगा कि यह आई पो कितना अच्छा है जिसमें मैं application लगानी चाहिए इसके और आपको अधिक यारिकारी के लिए एक PDF यहां पे लगा हो मिलेंगा इस PDF को डाउनलोड करके यहां पे हम जानकर ही एक खत्रिक कर सक आपको यहां पर यहां पर आपको यहां पर यहां पर इंटर करना होता है और जो आपका इमांट है यह आपको अपने सब्सक्राइब करना होता है इसके बाद यहां पर क्लिक करना है जैसे क्लिक करते हैं तो यहां पर क्लिक करना है तो यहां पर क्लिक करना है जैसे पर क्लिक करते हैं तो हमारा यहां पर समिट हो जाता है अब अभी तो हमारा यहां पर यहां पर समिट हुआ है लेकिन आपको जो युबे आडी दिया था उसको का रिक्वेस्ट जाएंगी कि आपको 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 आता है तो आपको से कॉलाटम बिलता है तो आपके से कर देद को जाएंगे वेगा आपको IPO को अलाटन नहीं मिलता है तो जिस दिन IPO का डेट है उज़ दिन है उसका ने इस तक आपको बीडियो को रिलीव कर दिमकोशंट में तो यह सिंपल इस आपको बना सकते हैं्पूर्ट जो सकते हैं, उमेड करते हैं दोस्तों जो जानकरी आपको परणतर होंगी यहाँ पे किसी भी देगा बाय हैंड से रिकल कि कम्मेंडेस्चन नहीं है